तो टेंथ क्लास स्टार्ट करते हैं न्यू चैप्टर आज फ्रॉम एनसीईआरटी से मैथमेटिक्स में। जो चैप्टर स्टार्ट करने जा रहा हूँ उसका नेम है ट्रायंगल, चैप्टर नंबर है सिक्स, जो काफी ज्यादा बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इससे लॉन्ग क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे और शॉर्ट क्वेश्चन भी मिलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं ट्रायंगल। तो इस चैप्टर में ट्रायंगल के बारे में लोग पढ़ेंगे, लेकिन ट्रायंगल जो होगा यहाँ पे सिमिलर Triangles होगा। तो सबसे पहले हम लोग को पता होना चाहिए कि सिमिलर ऑब्जेक्ट क्या होते हैं। तो सिमिलर ऑब्जेक्ट मींस वो ऑब्जेक्ट जिसमें आपस में जिनका शेप आपस में सेम होगा लेकिन साइज आपस में सेम नहीं होगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे दो सर्कल बना ली हैं, एक सर्कल है वन सेंटीमीटर रेडियस का, एक सर्कल टू सेंटीमीटर रेडियस का। तो दोनों का साइज सेम नहीं है, लेकिन शेप बोले तो ये भी सर्कल है, ये भी सर्कल है, तो यानी कि शेप, शेप जो है दोनों का सेम है। इसका मतलब है कि दोनों के दोनों सर्कल हमारे सिमिलर हैं। लेकिन हम लोग जो पढ़ेंगे Triangles के बारे में पढ़ेंगे, तो यानी कि अब हम लोग को पता होना चाहिए कि आखिर दो ट्रायंगल सिमिलर कैसे प्रूफ किए जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं इसके बारे में। तो दो ट्रायंगल सिमिलर कब होंगे? तो यानी फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे एक ट्रायंगल ये बना दिया है, एक और ट्रायंगल बना दिया है, एक ए बी सी ट्रायंगल है और एक पी क्यू आर ट्रायंगल है। अगर आपको इन दोनों को जो है सिमिलर प्रूफ करना है, सिमिलर प्रूफ करना है यानी कि दोनों का शेप सेम होगा लेकिन साइज सेम नहीं होगा, इसलिए मैं दोनों ट्रायंगल छोटे बड़े बना दिए। लेकिन स्पेशली अगर पहले आपको प्रूफ करना है कि आखिर सिमिलर ट्रायंगल हैं तो कैसे प्रूफ करेंगे, उनके लिए मुझे क्या क्या चीजें चाहिए होगी। उसके कई मेथड होते हैं। तो पहला एंगल, पहला जो मेथड होता है एंगल एंगल प्रॉपर्टी। तो एंगल एंगल प्रॉपर्टी से हम लोग दोनों ट्रायंगल में कोई दो एंगल आपस में इक्वल दिखा के ट्रायंगल को आपस में सिमिलर प्रूव कर सकते हैं। जैसे for example angle B is equal to angle Q, angle C is equal to angle R. तो यानी कि दो एंगल इक्वल हो चुके हैं, इसका मतलब यह है कि दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर प्रूफ हो गए हैं। एक और मेथड होता है जिसको बोलते हैं साइड साइड साइड, लेकिन इसको जो बोला जाता है रेशियो बिटवीन कॉरस्पॉन्डिंग साइड। अगर दो Triangles में दोनों की कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो अगर आपस में इक्वल आ रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल पहले ट्रायंगल की पहली साइड अपॉन दूसरे ट्रायंगल की पहली साइड अपॉन पहले ट्रायंगल की सेकेंड साइड दूसरे ट्रायंगल की भी सेकेंड साइड, फर्स्ट ट्रायंगल की third side upon second triangle की थर्ड साइड। अगर ये रेशियो हम लोग का लेने पे इक्वल आता है तब भी ट्रायंगल हमारे सिमिलर हो जाएँगे। तो अब अगर सिमिलर हो गए तो उनको लिखेंगे कैसे, तो उसका लिखने का तरीका है ट्रायंगल एबीसी, ये सिमिलर का sign, triangle P Q R. ये याद रखिएगा, अगर दो ट्रायंगल सिमिलर प्रूफ हो गए हैं तो हमेशा उसमें पहला एंगल फर्स्ट, यानी इसमें भी पैटर्न होता है। जो मैंने लिखा है यहाँ पे स्टेटमेंट, ये जो साइन से शो किया है, इसमें भी पैटर्न होगा। पैटर्न ये होगा कि हमेशा सेम एंगल के सामने सेम एंगल लिखेंगे। जैसे ए किसके इक्वल था, पी के, बी किसके इक्वल था, क्यू के, सी किसके इक्वल था, आर के। अगर इसको मैं चेंज कर दूँगा ऑर्डर सेकंड वाले का, तो आपस में वो ऑर्डर गलत हो जाएगा। ऑर्डर में ही लिखे निकला है, जैसे नाइन्थ क्लास में हम लोग कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करते थे। चलिए स्टार्ट करते हैं इसके आगे। तो इस चैप्टर में सबसे मेन जो थ्योरम है, सबसे ज्यादा जो अप्लाई हुई कि इसको बोलते हैं बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। ये तब अप्लाई करते हैं जब दो ट्रायंगल हमें सिमिलर दे रखे होते हैं। जैसे for example triangle A B C similar अगर पहले से ट्रायंगल पी क्यू आर के, तो मैं डायग्राम बनाया तो ये ट्रायंगल, पहला triangle is A B C और सेकंड ट्रायंगल हमारे पास है पी क्यू आर। अगर ये पहले से ट्रायंगल आपस में सिमिलर है तो इनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो जो होगा इक्वल होगा, means A B upon P Q और A C upon P R is equal to B C upon Q R. इसको बोलते हैं basic proportionality theorem. Means when two triangles are similar, the ratio between their corresponding sides are equal. तो दो कंडीशंस होती हैं Triangles की। एक ट्रायंगल कंडीशन वो होती है जिसमें दोनों Triangles अलग-अलग दिए होते हैं और एक कंडीशन और होती है। ये क्लियर हो गया रेशियो कैसे लेना है, first side upon second side, लेकिन दूसरे ट्रायंगल की, फिर इस ट्रायंगल की साइड अपॉन इस ट्रायंगल की साइड, फिर इसका बेस अपॉन इसका बेस। ये तरीका होता है रेशियो टेक करने का। ये फर्स्ट कंडीशन होती है। एक सेकंड कंडीशन होती है। सेकंड कंडीशन में दो पार्ट्स होते हैं। अगर ट्रायंगल हमारे पास एक दे रखा है, कितने दे रखे, अगर एक ही ट्रायंगल दे रखा है जिसका नेम है एबीसी, जिसमें एक लाइन बीच में पैरेलल है बेस के। ध्यान दीजिएगा, बहुत मेन टॉपिक बता रहा हूं, बहुत क्वेश्चन इसी बेस्ड हैं। अगर आप ये सीख गए तो समझिए आप कई एक्सरसाइजेस लगा देंगे यहाँ पे। तो ये लाइन अगर पैरेलल दे रखी पहले से, क्या गिवन है पहले से कि E F is parallel to the B C, तो ये दो Triangles हमारे पास जो बन रहे हैं, एक ट्रायंगल ए बी सी जो लार्जर ट्रायंगल है और एक जो छोटा ट्रायंगल है, ये अपने आप ही फौरन सिमिलर प्रूफ हो जाएँगे डायरेक्टली। क्यों हो जाएँगे? क्योंकि ये लाइन पैरेलल होने की वजह से ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाएँगे। और मैंने बताया था कि दो एंगल अगर दो Triangles में इक्वल हो गए हैं आपस में तो ट्रायंगल हमारे सिमिलर हो जाते हैं। चलिए तो बात रही अभी हमारे बीपीटी इसमें कैसे अप्लाई करेंगे। बीपीटी मीन्स हम लोग क्या लेते हैं, प्रोपोर्शनलिटी लेते हैं, मीन्स रेशियो टेक करते हैं। तो इसमें कैसे टेक करा जाएगा, तो इसमें टेक कैसे करते हैं, इसको लिखते हैं बाय बीपीटी। बीपीटी इसकी शॉर्ट फॉर्म है बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम की। देखिए अगर कंडीशन ये हमारे पास है कि एक ट्रायंगल है जिसमें एक लाइन बेस के पैरेलल है तो वहाँ पे रेशियो कैसे लेने हैं। देखिएगा फर्स्ट ट्रायंगल कौन सा होगा, छोटा वाला एई अपॉन बड़े वाले ट्रायंगल की साइड। इसी तरह से इस साइड आइए, छोटे वाले ट्रायंगल की साइड अपॉन बड़े वाले ट्रायंगल की साइड मींस एसी। इसी तरह से फर्स्ट ट्रायंगल का बेस मींस छोटे वाले ट्रायंगल का बेस अपॉन बड़े ट्रायंगल का बेस यानी बीसी। एक ये तरीका होता है रेशियो टेक करने का जब भी दो Triangles, एक ट्रायंगल में एक लाइन बेस के पैरेलल हो। एक कंडीशन और होती है इसमें, अगर एक तरीका तो ये हो गया रेशियो टेक करने का। एक तरीका शॉर्ट में होता है जिसमें सिर्फ A E upon E B is equal to A F upon F C ले सकते हैं। ये भी काफी क्वेश्चंस में यूज होगा, 50% ये भी यूज होगा, 50% वो भी यूज होगा, दोनों यूज होने हैं। देखिए मैंने कैसे लिया, A E upon E B, A F upon F C. इसको शॉर्ट में लिखा जाता है, फुल साइड इसमें नहीं आती है, इसमें फुल साइड आती है। यानी किसी क्वेश्चन में अगर आपको प्रूफ करना है या सॉल्व करना है फुल साइड वाइज तो ये सा लगाएँगे, और किसी में शॉर्ट में दिखाना तो ये सा लगाएँगे, शॉर्ट साइड अगर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। बेसिक कॉन्सेप्ट सारा क्लियर हो चुका है, एक्सरसाइज पे आते हैं। तो सबसे पहले कराते हैं one six point one exercise. Fill in blanks using the correct word in a given bracket. All circles are congruent या सिमिलर। देखिए ऑल सर्कल्स में छोटे बड़े सब हो सकते हैं, और मैं बोला अगर छोटे बड़े सर्कल्स हैं में शेप तो सेम है लेकिन साइज अगर सेम नहीं है तो वो सारी चीजें हो जाती है सिमिलर। तो यानी कौन सा आंसर आ जाएगा सिमिलर, यहाँ पे राइट आंसर होगा। ऑल स्क्वायर्स आर सिमिलर या कॉन्ग्रेंट। देखिए कॉन्ग्रेंट तब होंगे जब साइज भी सेम होगा, लेकिन यहाँ तो साइज नहीं बोल रहे हैं या ऑल स्क्वायर बोल रहे हैं, यानी छोटे बड़े सारे के सारे स्क्वायर की बात हो रही है, इसका मतलब ये है कि वो हमारे हो जाएँगे सिमिलर स्क्वायर। इसी तरह से अगले बात है all dash triangles are similar, isosceles या इक्विलेटरल। तो कौन से ऐसे Triangles होंगे जो हमेशा आपस में सिमिलर होंगे। ठीक है, आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होंगे, इसमें दो साइड इक्वल होंगे लेकिन आपस में अलग अलग हो सकते हैं एंगल्स, क्योंकि लेकिन इक्विलेटरल जिसकी हमेशा साइड आपस में इक्वल होंगी और एंगल भी आपस में इक्वल होंगे। तो मेन यहाँ पे क्या एंगल का इक्वल होना, तो वो एंगल इक्वल मिल रहा है, तो यानी कि इक्विलेटरल ट्रायंगल हमारा ऑल हमेशा कंडीशन में कैसा होगा, सिमिलर होगा। इसी तरह से बाकी और क्वेश्चंस हैं, यहाँ पे ये भी ऐसे क्वेश्चन है और दे रखे हैं। गिवन ये two polygon of the same number of the side similar, their corresponding angles are equal and their corresponding side are proportional. Side का रेशियो इक्वल होना चाहिए, रेशियो इक्वल होना चाहिए, याद रखिएगा, not be the size is a ratio will be the equal and corresponding angles are also equal. तो given a two different shape, example यहाँ लिखने हैं जो सिमिलर फिगर हो, बिल्कुल से दो आप सर्कल बना दीजिए छोटे बड़े, तो मेन दोनों आपस में सिमिलर हो जाएँगे। नॉन सिमिलर फिगर जो ले सकते हैं, एक आप ट्रायंगल लिख दीजिए, एक क्वाड्रेटल बना दीजिए, दोनों आपस में सिमिलर बिल्कुल नहीं होंगे क्योंकि दोनों के फिगर अलग अलग है। थर्ड पे आते हैं, थर्ड में यहाँ पे दो फिगर दे रखी हैं, एक स्क्वायर है और एक रोम्बस है। तो ये पूछा जा रहा है कि सिमिलर है या नहीं, तो सिमिलर ये बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि इसका हर एक एंगल 90 डिग्री होता है, इसका एंगल 90 नहीं है, क्योंकि मेन सिमिलर में एंगल का इक्वल होना कंपलसरी है, तो एंगल यहाँ इक्वल नहीं है, तो मीन्स ये सिमिलर नहीं हो सकते। चलिए स्टार्ट करते हैं। Exercise is 6.2 is most important exercise for board exam. तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट 6.2 एक्सरसाइज। तो क्वेश्चन में यहाँ पे गिवन है, देखिए मैंने यहाँ पे फिगर्स भी बना लिए हैं पहले से और क्वेश्चन में यहाँ नोट कर लिया। जो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बोल रहा है साफ साफ, in the figure is the first and second is a B D E is a parallel to B C and the find E C in the first figure and the A D in second figure. यानी फर्स्ट फिगर मुझे निकालना है, ई सी निकालना है, और सेकंड फिगर में मुझे ए डी फाइंड आउट करना है। और गिवन है यहाँ पे लाइंस कैसी है, पैरेलल है। तो मैंने भी बताया था कि अगर एक ही ट्रायंगल में एक लाइन बेस की पैरेलल होगी तो ये दो ट्रायंगल जो बन रहे हैं छोटे बड़े ए डी ई और ए बी सी आपस में सिमिलर होंगे, और जिसमें मैं टेक कर सकता हूं बीपीटी यानी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम, जिसमें कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो टेक किया जाता है। तो देखते हैं इसमें क्या चीज मुझे निकालनी है, क्योंकि वहां पे दो तरीके से रेशियो टेक किया जा सकता है, एक शॉर्ट हैंड में एक लॉन्ग कट में। तो देखते हैं फुल साइड में रेशियो लेना है या फिर शॉर्ट साइड में रेशियो लेना है। देखिए निकालना है क्या, मुझे निकालना है ई सी और मुझे दे रखा है ए ई, मुझे दे रखा है ए डी, मुझे दे रखा है बी डी। तो देखिए सारी शॉर्ट लेंथ्स हैं यहाँ पे और मुझे शॉर्ट लेंथ पे निकालनी भी है और मुझे बेस तो निकालना ही नहीं है, तो इसलिए मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे बाई बीपीटी। तो बीपीटी में लेते हैं रेशियो, तो कैसे लेंगे, शॉर्ट हैंड में ले रहा हूं मैं, सेकंड वाली कंडीशन के अकॉर्डिंग रेशियो ले रहा हूं। कौन सी सेकंड वाली, मैं दो रेशियो लिखवाए, मैं सेकंड लगा रहा हूं। तो कैसे लगाएँगे, A D upon B D is equal to A E upon E C.
क्योंकि लाइन जब पैरेलल थी बेस की, जब पैरेलल थी तो ट्रायंगल दोनों कैसे हो गए, सिमिलर हो गए, और जिसमें मैं बीपीटी लगा सकता हूँ। BPT means ratio between corresponding side. लेकिन उसमें भी दो मेथड थे, एक शॉर्ट लेंथ में था, एक फुल लेंथ में था। तो फुल लेंथ वाला नहीं अप्लाई करेंगे क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट लेंथ से हमारा आंसर आ सकता है, क्योंकि शॉर्ट लेंथ ही यहाँ पूछी गई है। अब पुट कर देते हैं वैल्यू, एडी कितना है 1.5, बीडी कितना है 3, एई कितना है 1, और मुझे ईसी तो यहाँ फाइंड आउट करना है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। कैसे करेंगे, पॉइंट हटाया, जीरो बढ़ाया, कैंसिल किया, 2 आया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर ली, तो ईसी हमारे मुझे मिल चुका है कितना, 2 सेंटीमीटर। तो ये आंसर आ चुका है, वेरी इजी। तो आते हैं जल्दी स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में भी यहाँ पे सेम कंडीशन है कि ये लाइंस यहाँ पे पैरेलल है, और जब पैरेलल है तो ले लेते हैं यहाँ पे भी बीपीटी का रेशियो, और निकालना क्या मुझे, मुझे निकालना एडी। और देखिए शॉर्ट लेंथ है यहाँ पे, तो रेशियो कौन सा लेंगे, शॉर्ट लेंगे। तो कैसे लेंगे, AD upon BD is equal to AE upon EC। अब बस वैल्यू पुट कर दीजिए, एडी कितना है यहाँ पे, एडी तो फाइंड करना है, बीडी कितना है 7.2 और एई 1.8 और ये कितना है 5.4। अब बस इसको सिंप्लीफाई करते हैं और आंसर हमारा आ जाएगा। तो AD is equal to ये वैल्यू मैं इस साइड यहाँ ट्रांसफर कर दे रहा हूं जो आपस में आ जाएगी मल्टीप्लाई में। ये पॉइंट, ये पॉइंट कैंसिल, डिवाइड कर लेते हैं, कितना आ जाएगा 18 थ्री ज़ा थ्री से डिवाइड करते हैं, टू ज़ा सिक्स, फोर ज़ा ट्वेल्व, तो एडी वैल्यू आ चुकी है 2.4 सेंटीमीटर। तो इस तरह से वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। मेन याद रखिएगा कि आपको बीपीटी जो रेशियो लगाना है वो दो तरीके से लगाया जाता है, एक फुल लेंथ में, एक शॉर्ट लेंथ में। तो क्वेश्चन अकॉर्डिंग हम लोग यूज करते हैं कि शॉर्ट लेंथ रेशियो लेना है या फिर फुल लेंथ रेशियो लेना है। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन मैंने यहाँ पे नोट कर लिया है। तो इस क्वेश्चन में E and F are points on the side PQ and PR respectively of the triangle PQR। तो यहाँ पे ट्रायंगल की बात की जा रही है, लेकिन यहाँ वो ट्रायंगल बना नहीं है, तो हम लोग वो ट्रायंगल बना लेते हैं। तो ट्रायंगल यहाँ बना लेता हूं मैं एक, जिसका नेम क्या रहेगा, PQR। For each of the following cases state whether EF is parallel to QR। देखिए यहाँ पे गिवन नहीं है कि ये लाइंस पैरेलल है, यानी ये वाली लाइन जो यहाँ ड्रॉ मैंने की है ये यहाँ पे गिवन नहीं है कि पैरेलल है, मुझे यहाँ पैरेलल प्रूव करनी है। तो यहाँ पे जो लगाएंगे हम लोग कन्वर्स ऑफ बीपीटी। तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या होता है? जैसे फॉर एग्जांपल मैंने भी बोला था आपको कि अगर एक ट्रायंगल में ये लाइंस इसके पैरेलल होती है तो ये रेशियो आपस में बराबर होते हैं कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स के। इसका कन्वर्स ये कहता है कि अगर ट्रायंगल के कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो अगर इक्वल है, अगर कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल है तो लाइंस पैरेलल होंगी। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, पैरेलल दिखाने के लिए रेशियो मुझे इक्वल यहाँ पे दिखा देना है। तो चलिए लेते हैं रेशियो। तो रेशियो कैसे लेंगे, फर्स्ट कंडीशन पे आते हैं। तो कैसे रेशियो लेना है, देखिए यहाँ वैल्यू कौन सी रखी, पीई। तो पीई यहाँ नोट करते हैं 3.6, वो 3.9, EQ कितना है 3 और पीएफ कितना है 3.6 और एफआर है 2.4। अब ये नोटिस करिए कि यहाँ पे जो है शॉर्ट लेंथ में दे रखी है वैल्यूज या फुल लेंथ में दे रखी है। शॉर्ट लेंथ मीन्स सिर्फ यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू 3 है या पूरे की वैल्यू 3 है। तो बिल्कुल सही है, यहाँ से यहाँ तक की सिर्फ वैल्यू 3 है और यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू सिर्फ हमारी 3.9 है, तो यानी शॉर्ट लेंथ है। तो इसलिए रेशियो हम जो लेंगे शॉर्ट लेंथ में लेंगे। लेकिन याद रखिएगा यहाँ पे कन्वर्स लगा रहा हूँ, क्यों लगा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे पैरेलल गिवन नहीं है। हम लोग यहाँ पे रेशियो इक्वल हो जाने पे शो कर देंगे कि लाइंस कैसी है, पैरेलल है, इसको बोलते हैं कन्वर्स ऑफ बीपीटी। तो लेते हैं ratio PE upon EQ is equal to PF upon FR। Value put कर दें 3.9 अपॉन 3, 3.6 अपॉन 2.4। तो ये पॉइंट, ये पॉइंट कैंसिल आउट, 12 से डिवाइड किया 2 ज़ा 3 ज़ा, और इसको डिवाइड कर लेते हैं, कितना आ गया हमारे पास 1 ज़ा 3 ज़ा। तो ये वैल्यू है 1.3, इसको डिवाइड करें कितना आ जाएगा 1.5। अब बताइए दोनों वैल्यूज आपस में इक्वल हैं? बिल्कुल ये इक्वल नहीं है। और मैंने बोला था अगर ये इक्वल नहीं है तो इसका मतलब ये है कि हमारी लाइंस पैरेलल नहीं होंगी, क्योंकि पैरेलल तब होती जब ये रेशियो आपस में इक्वल होता है। इसमें क्या यूज किया, बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी, ठीक है। इसके अलावा सेकंड पार्ट बता दो, यहीं पे हो जाएगा बस। उसमें क्या है, पीई 4 है, देखिए मैं रेशियो वही ले रहा हूं, लेकिन वैल्यू इस बार मैं सेकंड की पुट करूंगा, क्यों रेशियो वैसे ही लेना है जैसे यहां पे लिया था, बस रेशियो इस बार इक्वल आएगा कि नहीं आएगा वो देखते हैं हम लोग। तो पीई कितना है, इज 4, पीक्यू कितना है 4.5, पीएफ 8 और एफ आर 9। तो डिवाइड कर लेते हैं यहाँ पे, देखते हैं क्या वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, पॉइंट और ये 0 किससे डिविजिबल है, ये है 5 से, 8 से, किससे 9 से। ये देखिए रेशियो, देखिए दोनों के आपस में रेशियो इक्वल आ गए, और देखिए रेशियो जब इक्वल आ गए इक्वल। जब इक्वल रेशियो है इसका मतलब ये है कि by converse of BPT, BPT की full form basic proportionality theorem. अगर कन्वर्स लगा रहा हूं इसका मतलब कि मुझे रेशियो इक्वल लाने थे और रेशियो इक्वल लाने से बीच की जो लाइन है वो हो गई है पैरेलल। तो ये कंप्लीट हो गया। इस थर्ड पार्ट लगाइएगा, लग जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं next question, is the most important question for the board exam. तो थर्ड क्वेश्चन मैंने यहाँ पे नोट कर लिया है जिसमें गिवन है in the following figure if the L M is parallel to the C B and the L N is parallel to C D then the proof that ratio यहाँ इक्वल दिखाना है। A M upon A B is equal to A N upon A D यहाँ पे शो करना है। तो याद रखिएगा इस टाइप का जब भी क्वेश्चन मिले आपको एग्जाम में जहां रेशियो प्रूफ करना हो समझ जाएगा यहाँ पे क्या लगाना है, बीपीटी यानी कि सिमिलर ट्रायंगल प्रॉपर्टी लगानी है यहाँ पे, जिसको यूज करें बीपीटी के तौर पे, जिससे रेशियो हमारा आ जाएगा इक्वल। तो चलिए लगाते हैं। इसमें कई Triangles हैं तो कैसे डिसाइड करेंगे कि आखिर कौन सा ट्रायंगल मुझे बीपीटी लगानी है। तो इसके लिए क्या करते हैं, जो आपको सबसे पहले लाइन जो पैरेलल दे रखी है उनको पहले आप लिख लीजिए। तो पहली लाइन मुझे पैरेलल दे रखी है एल एम, तो एल एम ये सी लाइन मुझे पैरेलल दे रखी है किसके, सी बी के। देखिए जो लाइंस आपको पैरेलल दे रखी है, याद रखिएगा जो लाइंस आपको पैरेलल दे रखी है उनसे जो ट्रायंगल बनेगा आपको वो टेक करना है। तो इसको मैं मार्क कर देता हूं, जो ट्रायंगल यहाँ बना रहा हूं इन दो लाइन से जो लाइंस पैरेलल है, तो ये वाला ट्रायंगल मैं टेक कर रहा हूं कि इन इसी ट्रायंगल में ये वाली लाइन कैसी है, पैरेलल है, इसलिए यही ट्रायंगल टेक करेंगे। तो आते हैं इन ट्रायंगल ए बी सी। तो मैंने बोला था आपसे कि अगर एक ट्रायंगल में दो लाइंस पैरेलल हो जाए इस तरह से, तो वहां पे मैं यूज कर सकता हूं बीपीटी, बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। अब देखते हैं आंसर में फुल लेंथ चाहिए, शॉर्ट लेंथ चाहिए साइड की, A M upon A B, full length चाहिए क्योंकि पूरा ए बी चाहिए, तो इसलिए हम लोग जो बीपीटी लगाएंगे फर्स्ट लगाएंगे। तो लेते हैं यहाँ पे taking ratio between corresponding sides, तो कितना ले लेंगे ए एम अपॉन, देखिए पहले ये साइड लेंगे फिर ये पूरी साइड लेंगे ए बी, फिर ए एल अपॉन फिर पूरी साइड लेंगे ए सी। ठीक है, इसको बस इतना ही लिखेंगे, थर्ड साइड यूज नहीं करेंगे, M L upon B C, क्योंकि आंसर में वो चीज नहीं चाहिए। बहुत ही कम केसेस होते हैं वो बेस चाहिए होता है, वैसे ज्यादातर प्रूफमेंट वो चीज नहीं चाहिए होती है, इसलिए टिक नहीं करना है। तो इसके बाद आते हैं नेक्स्ट, तो अगला क्या चीज गिवन है यहाँ पे, अगली line and L N is parallel to the C D. अब ये लाइन पैरेलल है, तो मैंने बोला था जो जो लाइंस पैरेलल हो हमेशा वही Triangles लेंगे।
तो ये लाइन पैरेलल इस बार इस लाइन के, तो इसका मतलब ये है कि मुझे ट्रायंगल कौन सा लेना है, मुझे ये वाला ट्रायंगल ले लेना है। तो इस ट्रायंगल को मैं टेक करता हूँ और लेते हैं इसमें रेशियो, क्योंकि लाइंस पैरेलल हैं तो इसमें मैं लगा सकता हूँ बीपीटी। तो लगाते हैं इसमें बाई बीपीटी यानी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। तो इसमें जब रेशियो टेक करेंगे तो वैसे ही लेंगे लॉन्ग कट में, यानी ए एन अपॉन ए डी। देखिए फर्स्ट ट्रायंगल की साइड अपॉन फुल ट्रायंगल की side is equal to same है, इधर आएँगे ए एल अपॉन पूरी साइड ए सी। तो ये चीजें मैं टेक कर चुका हूं। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन में और सेकंड इक्वेशन में दोनों में एक साइड वैल्यू सेम है, तो यानी कि इसकी वैल्यू मैं वहां पुट कर देता हूं बाई वन एंड टू। तो बाई वन एंड टू के जरिए A M upon A B, इसको हटा के इसकी वैल्यू किसके इक्वल है, A N upon A D मैं पुट कर देता हूं और ये आंसर हमारा इस तरह से आ चुका है। तो इस तरह इसको क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कॉपी पेन रखिए साथ में और नोट करते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब स्टार्ट करते हैं question number four. Question number four आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर फोर की डायग्राम बना हुआ है और देखते हैं क्या क्या चीजें इसे गिवन है और क्या क्या चीजें मुझे प्रूव करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पे in the figure is given D E is parallel to A C. तो यानी डी ई देखते हैं कौन सी लाइन है, तो डी ई हमारे पास लाइन है ये वाली, और ये वाली पैरेलल किसके है, ए सी के पैरेलल है। साथ में अगली देखते हैं कौन सी पैरेलल है, डी एफ। तो डी एफ कौन सा है, ये वाली लाइन, डबल एरो से दिखाते हैं किसके पैरेलल है, ए ई के। ये दो लाइंस हमारी पैरेलल दे रखी हैं। अब मुझे प्रूफ क्या करना है, B F upon F E is equal to B E upon E C. तो यानी मुझे लाना है B F upon F E और बी ई अपॉन ई सी। तो आंसर अकॉर्डिंग आपको ये पता चल गया होगा कि मुझे यहाँ पे शॉर्ट लेंथ लेनी है, फुल लेंथ नहीं लेनी, क्योंकि मुझे ई सी चाहिए, बी एफ ई चाहिए। फुल लेंथ में आंसर नहीं है, शॉर्ट लेंथ में यानी पूरी साइड इसमें यूज नहीं करनी है। यानी बीपीटी की जो सेकंड कंडीशन में दिखाई दी रेशियो टेक करने में, वो यहाँ पे अप्लाई की जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग वो साइड लेंगे जो यहाँ पे पैरेलल है और उसके अकॉर्डिंग हम लोग ये सोचेंगे कि आखिर मुझे ट्रायंगल कौन सा टेक करना है बीपीटी लगाने के लिए। तो बीपीटी लगाने के लिए ट्रायंगल कैसे डिसाइड करेंगे, उसके लिए हम लोग ये सोचेंगे कौन सी लाइन पैरेलल है। तो मुझे यहाँ पे सबसे पहले दे रखा है डीई, ये लाइन पैरेलल है इसके। अब आप ये सोचिए कि इन दो पैरेलल लाइन के अकॉर्डिंग ट्रायंगल हमारा कौन सा बन रहा है। मैं ऐसा करता हूं, साइड में फिर से बना देता हूं। ये मैंने ट्रायंगल में ये लाइंस पैरेलल टेक की है, क्योंकि ये लाइन पैरेलल गिवन थी। अब ये लाइन पैरेलल थी तो बाकी लाइन से बिल्कुल भी फोकस नहीं करेंगे, सिर्फ इसी ट्रायंगल में फोकस करेंगे। तो यानी कि ट्रायंगल कौन सा लेना है मुझे, ए बी सी। तो इसी में लगानी मुझे बीपीटी, तो बाई बीपीटी। तो बीपीटी के अकॉर्डिंग मैं लेता हूं रेशियो, और रेशियो मैंने बोला कि आंसर में शॉर्ट लेंथ है, फुल लेंथ नहीं है। देखिए B F upon F E, तो शॉर्ट लेंथ है, मुझे पूरी लेंथ नहीं चाहिए, तो कैसे लेंगे ratio, B D upon A D is equal to A E वो बी ई अपॉन ई सी। तो फर्स्ट नंबर डाल के इसको छोड़ देते हैं। इसके बाद देखते हैं और क्या गिवन है। सेकंड यहां पे गिवन है कि डी एफ पैरेलल है ए ई के, तो हम लोग फिर सोचेंगे कि आखिर ये जो लाइंस पैरेलल है किस ट्रायंगल में है। तो ये हमें लाइन दे रखी है, ये सी वाली पैरेलल इसके दे रखी है पैरेलल, तो ये तो क्लियर हो गया, इन दो को लेना है। तो ऐसा करते हैं इनका ट्रायंगल बना लेते हैं। तो ये बी है, ये डी है, ये ए है, ये एफ है और ये ई है। तो इसमें ये लाइन, ये लाइन कैसी है, पैरेलल दे रखी है। मैंने क्वेश्चन इजी करने के लिए और अच्छी तरह समझाने के लिए मैंने दो ट्रायंगल अलग-अलग बना लिए हैं। तो अब इसमें कौन सा ट्रायंगल लेंगे जिसमें ये लाइंस पैरेलल थी, बिल्कुल सही, B A E, B A E. तो इसमें लाइंस तो पैरेलल है, तो लगाते हैं इसमें बाई बीपीटी। तो बीपीटी लेना है यहाँ पे वैसी शॉर्ट लेंथ में, तो कैसे लेंगे, B D, B D upon A D. देखिए B D upon A D, same as नीचे आइए, B F upon F E. तो ये दूसरा नंबर सेकंड नंबर डाल के छोड़ दीजिए। अब देखिए फर्स्ट और सेकंड में क्या चीज सेम है, तो बिल्कुल सही है। देखिए यहाँ पे B D upon A D, B D upon A D दोनों में सेम मिल रहा है, तो बस हमारा आंसर आ चुका है बाई वन टू। हम लोग इसको रिप्लेस करके जो दूसरी साइड है उनकी वैल्यू टेक कर लेते हैं, और यही हमारा क्या था, आंसर था। तो इस साथ क्वेश्चन कंप्लीट होता है। लिखते रहिए साथ में। चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब स्टार्ट करते हैं question number five. Question number five में देखते हैं क्या क्या गिवन है और क्या क्या प्रूव करना है। तो क्वेश्चन इस बार गिवन एक बड़ा सा डायग्राम जिसमें बहुत ढेर सारे Triangles हैं, बहुत ढेर सारी साइड्स हैं। तो देखते हैं कैसे प्रूव करेंगे, काफी टिपिकल लग रहा है। तो इसमें क्या गिवन है, B D E is a parallel to O Q और D F is a parallel to O R और क्या शो करना है, E F is a parallel to Q R. तो मैंने बोला था कि अगर दो लाइंस आपको पैरेलल दे रखी हैं, सुनिए एक बात आराम से, कि अगर दो लाइंस आपको पैरेलल दे रखी हैं तो हम लोग उसमें लगा सकते हैं बीपीटी, यानी रेशियो इक्वल होगा। लेकिन इसका कन्वर्स क्या था? कन्वर्स ये था कि अगर साइड्स का रेशियो हमारा इक्वल है तो लाइंस पैरेलल होंगी। तो यहाँ पे मुझे लाइंस पैरेलल दिखानी है, इसका मतलब ये है कि मुझे लगाना है यहाँ पे कन्वर्स ऑफ बीपीटी, मींस मुझे रेशियो इक्वल दिखाना है, जिससे यहाँ पे लाइंस पैरेलल हो जाएँगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले गिवन लेंगे जो लाइंस पैरेलल दे रखी है, पहली लाइन। तो पहला पेयर मैंने यहाँ नोट कर लिया है। अब देखेंगे डायग्राम में कि आखिर ये लाइंस कौन सी हैं। तो डीई ये लाइंस पैरेलल किसके है, ओ क्यू के। तो ये लाइन पैरेलल दे रखी है। अब इसके अकॉर्डिंग हम लोग डिसाइड करेंगे कि मुझे ट्रायंगल कौन सा लेना है। तो बिल्कुल सही है, इन दो पैरेलल लाइन के अकॉर्डिंग मुझे ट्रायंगल लेना है ये वाला। मैं डार्क कर देता हूं और अच्छी तरह से आप काफी आपको क्लियर हो जाए। तो ये ट्रायंगल मुझे यहाँ पे लेना है क्योंकि इन दो पैरेलल लाइन से यही ट्रायंगल बन रहा है। तो अब लेते हैं इसमें ट्रायंगल इन पी क्यू ओ। तो ट्रायंगल तो मिल गया कि कौन सा टेक करना है। अब लगाते हैं बाई बी पी टी। तो रेशियो टेक करते हैं। तो लेंगे कैसे, देखिए यहाँ कोई रेशियो इक्वल दिखाना नहीं था, लेकिन साइड इक्वल दिखा, पैरेलल दिखानी, जिसके जरिए साइड इक्वल तभी आएंगे जब हम लोग रेशियो इक्वल दिखाएंगे, कन्वर्स ऑफ बीपीटी। तो इसलिए शॉर्ट लेंथ में रेशियो टेक कर लेते हैं, वो बेटर रहेगा। तो P E upon E Q कैसे लिया, P E upon E Q. फिर क्या लेंगे, P D upon D O. तो इसका नंबर फर्स्ट मान के छोड़ दीजिए। अब आते हैं अगले पेयर पे, D F is a parallel to O R. तो देखते हैं कि आखिर ये वाली जो पैरेलल साइड्स है वो कौन सी हैं। तो देखिए D F parallel to O R. तो इन दो पैरेलल लाइन से ट्रायंगल कौन सा बन रहा है, तो देखिए ये ट्रायंगल हमारा बन रहा है। तो यानी कि इन दो लाइंस के पैरेलल होने से मुझे जो ट्रायंगल लेना है उसका नाम क्या है, इन ट्रायंगल पी ओ आर। तो लगाते हैं इसमें by BPT, basic proportionality theorem. तो इसमें लेते हैं रेशियो, वैसे शॉर्ट हैंड में शॉर्ट साइड में P F upon F R is equal to P D upon D O.
तो ये तो मैं रेशियो ले चुका हूं बाई वन बाई टू। अब देखिए मैं कैसे टेक करूंगा इसमें। अब देखिएगा बाई वन एंड टू, तो बाई वन और टू में देखिएगा कि यहां PD upon DO, PD upon DO दोनों सेम है, तो यानी कि जब इस साइड की चीज सेम है उसको रिप्लेस करके दोनों के जरिए जो दूसरी चीज है वो आपस में इक्वल हो जाएगी। और जब ये इक्वल हो गई है तो देखिए रेशियो कौन सा आ रहा है, पीई। देखिएगा पी डायग्राम देखिएगा, मैं साइड में लिख देता हूं फिर से, बाई वन एंड टू के जरिए मुझे मिला PE upon EQ is equal to PF upon FR। मैं यहां साइड में इसलिए लिखा है ताकि डायग्राम आपको सामने दिख जाए। तो ये चीज मुझे इक्वल मिल चुकी है। देखते हैं ये कैसे यहाँ पे रेशियो डायग्राम अकॉर्डिंग मिल रहा है, PE upon EQ, PF upon FR, PF upon FR। तो ये जो रेशियो मिल रहा है मुझे इन ट्रायंगल PQR में इक्वल मिल रहा है। तो बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी के जरिए अगर रेशियो इक्वल आता है तो वहां पे ये वाली साइड क्यों ऐसी हो जाए, क्योंकि इन ट्रायंगल ये वाले में, इस बड़े वाले ट्रायंगल में रेशियो इक्वल आया है तो उसका जो बेस होगा वो पैरेलल हो जाएगा। तो कौन सा बेस है, EF is parallel to the QR। तो इस तरह से कंप्लीट क्वेश्चन हो जाता है। रेशियो इक्वल होने से बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी से ये लाइंस पैरेलल हो जाएगी, क्योंकि यहां पर कर जो रेशियो है वो मुझे इक्वल मिल गया है। ये रेशियो, ये रेशियो मुझे इक्वल मिल गया है। इसका मतलब ये है कि बीच वाली लाइन जो थी वो इसके आपस में पैरेलल हो जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसको नोट कर लीजिए अच्छी तरह से, डायग्राम देख लीजिए, कोई डाउट हो मैसेज करके पूछ सकते हैं, और अच्छा लगे तो कमेंट करिए और लाइक करिए जल्दी से। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। मैंने यहाँ पे डायग्राम और डिटेल सारी नोट कर ली है। तो देखते हैं क्या क्या गिवन है यहाँ पे, देखते हैं इजी है टफ है। इतना मैं हिंट दूंगा, जो अभी क्वेश्चन हुआ है ना सेम एज वही, अगर आप थोड़ा सा फोकस करो अभी ये क्वेश्चन आपको आ जाएगा और बिना देखे आप लगा लोगे। In the following figure A B C are the point on the OP, OQ, OR। ये डायग्राम है जिसमें ओपी ये साइड है, OQ ये साइड है, OR ये साइड है। तो respectively such that the AB is a parallel to PQ। देखिए मेन फोकस रखा करिए पैरेलल लाइन पे, आखिर कौन सी पैरेलल लाइन है उसके अकॉर्डिंग ट्रायंगल कौन से टेक करना है, और फिर लगा देनी बीपीटी और आंसर आ जाएगा। तो AC is a parallel to PR और मुझे लाइन दिखानी पैरेलल ये लाइन।
तो पहले क्या करेंगे, ये क्लियर आपको कि मैंने बोला था अगर आपको लाइंस पैरेलल दिखानी है इसका मतलब है आपको वहां पर लगाना है कन्वर्स ऑफ बीपीटी, जिसमें हम लोग क्या करते हैं ट्रायंगल में रेशियो इक्वल दिखाते हैं जिससे लाइंस हो जाती हैं पैरेलल। तो यहाँ पे रेशियो मुझे इक्वल दिखा रहा है और उससे ये लाइंस हो जाएंगे पैरेलल। तो आते हैं इसमें सबसे पहले गिवन चीज क्या है। तो पहला पेयर कौन सा इक्वल पैरेलल है यहाँ पे, A B is parallel to P Q. कौन सा टेक करना है उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, इनको मार्क करेंगे। तो ए बी यानी ये लाइन किसके पैरेलल है, पी क्यू के, इसके पैरेलल है। अब देखिए बताइए अगर ये दो लाइंस पैरेलल हैं तो ट्रायंगल कौन सा लेंगे, तो बिल्कुल सही है, फिर मैं ट्रायंगल लूंगा ये वाला। तो ये ट्रायंगल टेक कर लेते हैं, इसका नाम क्या है, ओ पी क्यू, लगा देते हैं इसे बाई बी पी टी। तो बीपीटी कैसे लगाएंगे, याद रखिएगा रेशियो हमेशा यहां से लेते हैं उसके कॉर्नर पॉइंट से, यानी दो पैरेलल लाइंस का जो वर्टेक्स होगा वहां से रेशियो लेना है आपको। जो पैरेलल लाइंस होती हैं उसका जो वर्टेक्स होता है वहां से रेशियो लिया जाता है। तो कैसे लेंगे, ओ ए अपॉन, देखिए शॉर्ट लेंथ ले रहा हूं मैं, O A upon A P is equal to O B upon B Q. बस यहां पे छोड़ दीजिए। अब आते हैं नेक्स्ट, क्या गिवन है, अगला पेयर गिवन है यहाँ पे A C is parallel to P R. चलिए इसको देखते हैं कि आखिर ये कौन सी लाइंस पैरेलल है। तो यहाँ पे ए सी पैरेलल किसके है, पी आर के। तो ट्रायंगल कौन से लेंगे, बिल्कुल सही है, ये ट्रायंगल हमारा बन चुका है जिसका नाम बताइए, ट्रायंगल ओ पी आर। तो लगाते हैं इसे बाई बीपीटी। तो बीपीटी लगाते हैं, लेते हैं इसमें रेशियो। तो रेशियो कैसे लेंगे, इन दोनों लाइंस के पैरेलल का वर्टेक्स कौन सा होगा ट्रायंगल का, देखिए ये सब वर्टेक्स होगा, तो यहां से लेना मुझे रेशियो, तो ओ सी, देखिए कैसे लेंगे, ओ सी अपॉन सी आर, फिर A O upon A P number two. अब आते हैं बाई वन एंड टू। अब देखिए बाई वन बाई टू में क्या है, ये चीज तो सेम है, इसको रिप्लेस कर देंगे तो O B upon B Q is equal to the O C upon C R. तो ये मुझे रेशियो इक्वल मिल चुका है। अब रेशियो तो इक्वल मिल चुका है। अब आते हैं देखते हैं रेशियो किस ट्रायंगल का है। देखिए O B, O B upon B Q, इसके अकॉर्डिंग मैं सोच रहा हूं ओ सी अपॉन सी आर। अब देखिए कौन से ट्रायंगल में है, बिल्कुल सही ये वाला ट्रायंगल हमारे सामने आ गया। तो in triangle O O Q R में पहुंच जाते हैं, तो बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी, तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी के अकॉर्डिंग ये रेशियो अगर हमारे पास इक्वल है तो लाइंस कैसी हो जाएंगी? पैरेलल हो जाएंगी। कौन सी पैरेलल होंगी? ये वाली लाइंस, ये वाली लाइन पैरेलल हो जाएगी। तो ये बीसी नाम है, ओ में लिख गया, इसको बीसी कर लीजिए। तो BC is parallel to QR. तो इस तरह से क्वेश्चन कंप्लीट होता है। कॉन्सेप्ट क्या है? सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जो लाइंस पैरेलल दे रखी है उसके अकॉर्डिंग ट्रायंगल डिसाइड करिए और उस ट्रायंगल में ले लिए रेशियो बाय बीपीटी। रेशियो लेने के बाद आप क्या करेंगे, उस ट्रायंगल में पहुंच जाएंगे जिस ट्रायंगल में मुझे लाइंस पैरेलल दिखानी थी। तो बीसी पैरेलल टू क्यूआर दिखाना था। अब सीधी सी बात है, ये लाइंस किस ट्रायंगल में पैरेलल है, इस ट्रायंगल में, तो यानी इन दो ट्रायंगल साइड्स का मुझे रेशियो इक्वल दिखाना था, जो यहाँ पे रेशियो इक्वल आ चुका है, जिससे यहाँ पे लाइंस पैरेलल हो गई हैं बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, लेकिन काफी क्वेश्चन अब हो चुके हैं। मैं सोचा नेक्स्ट वीडियो में ही आगे क्वेश्चन आपको कराऊं, ये सब कॉपी में नोट कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिस करते रहिए, लगाते रहिए।